Hello everyone, welcome my channel my life shadow. तो आज हम करने वाले हैं थ्रेडिंग। तो ये मैंने काफ़ी स्लो, थोड़ा वीडियो स्लो कर दिया है जिससे कि आप लोगों को अच्छे से समझ में आ जाए। वैसे मैं थ्रेडिंग की बहुत सारी वीडियो पहले अपलोड कर चुकी हूँ, आप मेरे चैनल पे जाके देख सकते हैं। काफ़ी डिफरेंट डिफरेंट तरीके की मैंने आईब्रो उसमें बनाई है। तो यहाँ सीखेंगे हम कि परफेक्ट शेप कैसे दें, और बहुत आराम से मैंने इसमें बनाया है इसको। आप देखेंगे कि स्किन थोड़ी लूज़ है, लेकिन जब स्किन लूज़ होती है तो हमें क्या करना है कि हमें अपने क्लाइंट को बोलना है कि वो अपनी स्किन को अच्छे से होल्ड कर लें, अच्छे से खींचें उसको, जिससे कि कटने का कोई डर ना रहे। स्किन काफ़ी लूज़ थी, लेकिन आप देखिए इस तरह से अगर आप आराम से थ्रेडिंग बनाते हैं तो कोई डर नहीं होता और शेप बहुत अच्छी आती है। अगर आप बिगिनर हैं तो इस तरह से अगर आप शेप करेंगे, देखेंगे कि मैंने जैसे थ्रेड रखा है, आप थ्रेड को थोड़ा ध्यान से देखें, थ्रेड को थोड़ा जमा के रखना है और जो हमारा ऊपर का थ्रेड रहता है ना उसको अच्छे से जमाएंगे तो उसके अंदर जो भी बाल होंगे उसके अंदर अंदर से ही निकलेंगे, आपके एक्स्ट्रा हेयर बिल्कुल भी नहीं निकलेंगे। इस तरह से अगर आप करते हैं तो एक एक बाल बिल्कुल भी ना निकालें। इस तरह से पहले थ्रेड को लेके जाएं एक लाइन में और अच्छे से जमा के फिर जो आपके मुंह वाला जो धागा होता है उसको खींच दें। तो इससे क्या होगा कि आपके कोई भी एक्स्ट्रा हेयर नहीं निकलेंगे, जो आप निकालना चाहते हैं सिर्फ वही निकलेंगे। और कुछ इस तरह से आप आराम आराम से अपना शेप दें आईब्रो को। तो आप देखें मैंने सिर्फ एक्स्ट्रा हेयर निकाले हैं। मैम को थोड़ी मोटी ही आईब्रो पसंद है तो हमने इसको ज़्यादा पतला नहीं किया है। और अगर आप सीख रहे हैं तो आपको भी यही करना है, सिर्फ एक्स्ट्रा हेयर निकालें, थोड़ा एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा निकाल निकाल के आप सीखेंगे तो आप बहुत अच्छे से सीख पाएंगे। तो देखिए कुछ इस तरह से बहुत जल्दी और बहुत आराम से मैंने किया और इतनी अच्छी से शेप आ गई है। तो सेम ऊपर से भी हम वही करेंगे, जो हमारा एक धागा होता है, ये देखिए नीचे वाला धागा जो है एक अच्छे से जमा रही हूँ मैं, और उसको धागे से और धागे को खींच दो, फिर अच्छे से हेयर निकल भी जाते हैं और शेप भी एक क्लियर अच्छी आती है। तो इन सब चीज़ों का बहुत ध्यान रखना है जब जब आप थ्रेडिंग बना रहे हैं। सिर्फ ये धागे को जमाना है आपने, एक एक बार धागे को जमा लीजिए और ऊपर वाले धागे को जो आपके मुंह में जो धागा होता है उसको खींचना है सिर्फ आपको। अगर आप एक एक करके बाल निकालते जाएंगे तो उसमें क्लियरिटी बिल्कुल भी नहीं आएगी। मैंने वीडियो को थोड़ा स्लो कर दिया है जिससे कि आपको अच्छे से समझ में आ जाए। तो इस तरह से आप थ्रेडिंग कर सकते हैं।
तो आप देख सकते हैं कितनी अच्छी शेप आई है। हमने ज़्यादा हेयर नहीं निकाले हैं इसमें से। तो सॉरी मैंने ये आ, कट कर रही थी मैं जो एक्स्ट्रा हेयर होते हैं तो वो क्लिप मेरे से डिलीट हो गई है तो उसके लिए सॉरी। तो इस threading में मैं आपको बता रही हूँ कि आपको अपनी जो बड़ी हुए हेयर होते हैं उनको कैसे कट करना है। तो सेम इसी, इसमें भी हम वैसे ही करेंगे। अब आपको एक लाइन दिख रही होगी क्लियर। मैं उस एक लाइन बना के जब threading बनाती हूँ तो बहुत अच्छी क्लियरिटी आती है। लास्ट से हम बाद में निकाल लेंगे। तो इस तरह से अच्छे से होल्ड करा लीजिए। देखिए एक अच्छी शेप देने के लिए एक बार एक चीज़ आप ज़रूर ध्यान में रखें, जब आप ये threading बनाते हैं ना तो अपने क्लाइंट को बोलें कि जो ऊपर से हम जब खींचते हैं ना इसको आईब्रो को, जब हम ऊपर से जितना हो सके आप ऊपर से अगर उसको खिंचवाएंगे, जैसे बोलेंगे कि ऊपर ज़्यादा खींचना है और नीचे सिर्फ हमें स्किन को हल्का सा टाइट रखना है, लेकिन जितना हम ऊपर ज़्यादा खींचेंगे तो हमारी जो threading है वो ऊंची उठेगी। तो इससे क्या होगा कि आपकी जो, आप जो शेप देना चाहते हैं ना आईब्रो में, वो एक बहुत अच्छी शेप निकलेगी इस तरह से। और अगर जैसे बहुत से क्या करते हैं कि नीचे को ज़्यादा खींचते हैं, दर्द होने की वजह से नीचे को ज़्यादा खींचते हैं, ऊपर से सिर्फ हल्का सा पकड़ लेते हैं, तो उससे क्या होता है कि शेप हम जो आईब्रो होती है ना वो सीधी सीधी हो जाती है, उसे हम उठा के नहीं बना पाते फिर, क्योंकि शेप का पता ही नहीं लगता। तो इससे जितना हो सके ऊपर को खींचने के लिए बोलिए और शेप एकदम से परफेक्ट दिखेगी आपको फिर कि आपको कौन से हेयर निकालने हैं। जैसे राउंड में और आर्च में हम threading बनाते हैं ना, तो इस तरह से अगर कोई खींचता है ना तो पूरी परफेक्ट दिखेगी कि हमें कितने हेयर निकालने हैं, कौन से निकालने हैं, और शेप जैसी हम करना चाहते हैं वैसी ही उससे निकलेगी। तो इस चीज़ का बहुत ध्यान रखना है। देखा आपने स्किन थोड़ी धागे के साथ आ रही थी, वो लूज़ छोड़ रही थी, स्किन बहुत पतली स्किन थी, लूज़ भी हो चुकी है। तो इन चीज़ों का ध्यान आपको बहुत रखना है कि जितना अच्छा खींचेगी स्किन, जितनी टाइटली होगी उतनी अच्छी ही आपकी आईब्रो की शेप आएगी। और कभी भी जल्दबाजी ना करें, अगर आप शुरुआत में threading बना रहे हैं तो इस तरह से खींच के रखेंगे और आराम से धीरे-धीरे बाल निकालेंगे तो बहुत अच्छी शेप आएगी और ख़राब भी कभी भी नहीं होगी। ये देखिए मैं कितने अच्छे से उनको बोल रही हूँ होल्ड करने के लिए, जितना अच्छा होल्ड होगा उतना ही अच्छी आपकी threading की शेप निकलेगी। तो आपको ये वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं, और अगर आपने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट से सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन प्रेस कर दीजिए, जिससे कि मेरी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो जो और भी एक्स्ट्रा हेयर है मैं उनको भी कट कर दूँगी।
तो आप देख सकते हैं कितनी प्यारी सेब आई है। अब हम सेंटर से हेयर को निकाल देंगे। मैंने थ्रेडिंग की और भी बहुत सारी वीडियो अपलोड की हुई हैं, आप मेरे चैनल पे जाके उन्हें देख सकते हैं और अच्छे से सीख भी सकते हैं। मैंने काफ़ी अच्छी डिटेल में सब वीडियो में बताया है। तो आप देख सकते हैं कितनी अच्छी आर्च में और मतलब उठी हुई थ्रेडिंग बनी है। तो एंड में हम लगा देंगे कोई भी मॉइस्चराइज़र। अगर इस तरह से आप थ्रेडिंग करते हैं तो कोई कटने का डर नहीं है, कोई कुछ भी नहीं है और थ्रेडिंग की शेप जो है एकदम से परफेक्ट आपकी आएगी। तो आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छी शेप आ चुकी है। वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में मुझे ज़रूर बताएँ। तो यहाँ पे मुझे थोड़े से ना एक्स्ट्रा हेयर और दिख रहे थे, जैसे हमने हेयर कट करते हैं ना, ये ऊपर से कट किया हेयर को, तो उसके जो नीचे होते हैं वो छोटे छोटे हेयर रह जाते हैं, तो उनको मैंने फिर से एक क्लियर किया है, क्योंकि थ्रेडिंग में क्लियरिटी होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आपको बाद में थ्रेडिंग करने की, मॉइस्चराइज़र लगाने के बाद में जो भी छूट भी जाता है ना तो वो भी दिखते हैं। तो आप बाद में एक बार मॉइस्चराइज़र लगा के अच्छे से चेक कीजिए कि कहीं पे कोई बाल तो नहीं है, कहीं कुछ छूटा तो नहीं है, तो उसको एंड में आप निकाल दीजिए। क्लियरिटी होना बहुत ज़रूरी है। तो अब बिल्कुल क्लियर हो गया तो काफ़ी अच्छा लगेगा वो। Thank you for watching.